तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Mini Attempt के ऑनलाइन क्लासेस में। तो जैसा कि आप जानते हैं, Mini Attempt एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर एनाटॉमी फिजियोलॉजी के प्रॉपर लेक्चर्स मैं आपके लिए प्रेजेंट कर रहा हूं। कुछ बायोलॉजी के टॉपिक्स भी हैं जो NEET अपीयरेंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। कोई भी स्टूडेंट चाहे Nursing का कोर्स कर रहा हो, Medical का कोर्स कर रहा हो या करने की सोच रहा हो, तो उसके लिए एक सुनहरा अवसर है जो कि Mini Attempt लेकर के आया है। Mini Attempt different different topics को Mini Attempt पर डिस्कस किया जाता है, मेरे द्वारा किया जाता है। आप मुझे जानते ही होंगे, मैं Saurabh Sir. तो अगर आप नए हैं तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिए, जिससे आपको प्रॉपर नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की क्लास। तो आज की क्लास शुरू करने से पहले हम माहौल को थोड़ा सा पॉजिटिव बना लें। तो एक पॉजिटिव थॉट के साथ में आज की क्लास हम शुरू करेंगे। तो एक सुंदर सा थॉट आपके सामने आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। दुनिया में प्रत्येक व्यक्ति, दुनिया में प्रत्येक व्यक्ति अपनी योग्यता के अनुसार चमकता है। ध्यान रखना, दुनिया में प्रत्येक व्यक्ति अपनी योग्यता के अनुसार चमकता है, इच्छा के अनुसार नहीं। ऐसे समझिए कि अगर आपकी इच्छा हो कि कल को ताजमहल खरीदने के लिए, तो आप नहीं कर सकते। लेकिन हाँ, आपकी इच्छा है कि मैं किसी एग्जाम में सेलेक्ट हो जाऊं, किसी नौकरी को पालूं, गवर्नमेंट जॉब पालूं, तो ऐसा आप कर सकते हैं, लेकिन इच्छा से नहीं, साथ में उसके मेहनत भी करनी पड़ेगी। आपको उसके लिए रेगुलरिटी अपने अंदर बनानी पड़ेगी। ठीक है, तो इस बात को हमेशा याद रखिएगा कि दुनिया में कोई भी व्यक्ति अपनी इच्छा से नहीं, अपने कर्मों से, अपनी मेहनत से चमकता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की क्लास। तो आज की क्लास बहुत ही स्पेशल होने वाली है। आपको आपकी सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं Regulation of B P। क्या पढ़ने वाले हैं? Regulation of B P means किस तरह से ह्यूमन बॉडी में Blood Pressure को, B P means Blood Pressure को मेंटेन या रेगुलेट किया जाता है। ठीक है, तो इस टॉपिक को पढ़ने से पहले मैं आपको B.P के बारे में थोड़ी सी नॉलेज देता हूं कि B.P क्या होता है। तो B.P means Blood Pressure. B.P means क्या है? Blood Pressure. It is the pressure exerted by, आपके सामने ये लाइन लिखी हुई होगी, it is the pressure exerted by the blood on the walls of blood vessels is known as B.P। तो B.P का अर्थ क्या हुआ? B.P मीन्स होता है Blood Pressure, यानी ब्लड के द्वारा ब्लड की वेसल्स पे लगाया जाने वाला दाब, लगाया जाने वाला प्रेशर ही Blood Pressure कहलाता है। ठीक है, याद रहेगा कि B.P वह है जब ब्लड के द्वारा ब्लड की वेसल्स की दीवालों पर जो दाब या जो प्रेशर लगाया जाता है उसे हम B.P कहते हैं, Blood pressure कहते हैं। इस Blood pressure को हम एक स्पेशल मशीन, एक स्पेशल आप इक्विपमेंट कह सकते हैं, उसके द्वारा नापते हैं, जिसका नाम है स्फेग्मोमैनोमीटर। आपको नीचे की तरफ स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा इसका नाम स्फेग्मोमैनोमीटर। एक ऐसा यंत्र है, एक ऐसी मशीन है जिसके द्वारा B.P को नाप सकते हैं, ठीक है। फिर बात आती है कि नॉर्मल B.P क्या है। भाई हमारे मन में सवाल उठा, हमने B.P पढ़ा तो B.P कितना होता है नॉर्मल, Blood pressure कितना होता है नॉर्मल, तो 120/80 mm of Hg, 120/80 mm of Hg normal BP माना जाता है, ठीक है, जिसमें से 120 mm of Hg systolic BP कहा जाता है और 80 mm ऑफ Hg को हम क्या कहते हैं, diastolic B.P, याद रहेगा, ठीक है। फिर हाई की स्थिति कब होगी, B.P बढ़ा हुआ कब बोलेंगे, तो अगर किसी पेशेंट में, किसी एडल्ट में 140, 140 से एबव अगर किसी पेशेंट में B.P आपको दिखे, आपको मिले, स्फेग्मोमीटर से नापने के बाद में मिले, तो उसे हम कहेंगे आपका B.P हाई है, तो हाई Blood pressure, ठीक है। तो आपकी स्क्रीन पर अब दिखाई दे रहा होगा। अब हम पढ़ेंगे how B.P is regulated by the human body, कैसे इंसानों का शरीर, हमारी बॉडी B.P को रेगुलेट करती है, कैसे बढ़े हुए B.P को घटाती है और घटे हुए B.P को बढ़ाती है। तो यही इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, इसी वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। तो बिना स्किप किए, बिना स्किप किए इस वीडियो को आप पूरा अंत तक देखिए, आपको 100% पता चलेगा, 100% आपको याद हो जाएगा कि हमारा शरीर किस तरीके से B.P को मेंटेन करता है, ठीक है। तो इसके तीन रास्ते हैं हमारे शरीर में B.P को मेंटेन करने के। कितने रास्ते हैं? तीन रास्ते। तीन रास्तों के द्वारा B.P मेंटेन होता है, जिसमें से पहला रास्ता है शॉर्ट टर्म रेगुलेशन। पहला रास्ता है छोटा, शॉर्ट टर्म, कम समय के लिए, कम समय में, ठीक है। दूसरा है इंटरमीडिएट टर्म रेगुलेशन, तो ना ज्यादा ना कम, यानी ना ज्यादा समय ना कम समय, दोनों के मध्य का बीच का समय, उतना ही इसको रेगुलेट करने में लगता है। अगला long term regulation. Long term regulation माने लंबे समय तक और लंबे समय के लिए जो B.P का रेगुलेशन किया जाता है, वो हम एक एक करके अब हम पढ़ेंगे किस तरीके से हमारा शरीर शॉर्ट टर्म रेगुलेशन करता है, किस तरीके से इंटरमीडिएट टर्म करता है और किस तरीके से शॉर्ट टर्म रेगुलेशन करता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे short term regulation of BP, कैसे हमारा शरीर कम समय में और कम समय के लिए B.P को मेंटेन रखता है।
तो इसके भी तीन रास्ते हैं, तीन कारक हैं, तीन फैक्टर हैं जो B.P को मेंटेन रखते हैं, जिसमें से पहला है बैरो रिसेप्टर। पहला क्या है? बैरो रिसेप्टर। दूसरा है कीमो रिसेप्टर। पहला है बैरो रिसेप्टर, दूसरा है कीमो रिसेप्टर और तीसरा है C N S ischaemic response. ठीक है, तो एक एक करके अब इनके बारे में बात करेंगे कि बैरो रिसेप्टर, कीमो रिसेप्टर और C N S ischaemic response किस तरीके से B.P को मेंटेन करते हैं। तो आगे आपकी स्क्रीन पर इस समय आपको दिखाई दे रहा होगा बैरो रिसेप्टर्स। तो हम पढ़ेंगे कि बैरो रिसेप्टर्स क्या होते हैं। भाई हम पहले ये जान लें कि बैरो रिसेप्टर, कीमो रिसेप्टर और C N S ischaemic response क्या है। तो बैरो रिसेप्टर क्या है? These are the receptors which give response to change in B.P. आपके घरों में आपने देखा होगा कि आपके बोर्ड में जैसे पंखे को रेगुलेट करने के लिए एक रेगुलेटर लगा हुआ होता है। जब हमें पंखे की स्पीड कम करनी होती है तो उसे हम घुमा देते हैं और वो कम हो जाती है। जब बढ़ाना होता है स्पीड को तो हम उसको घुमा देते हैं, ज़्यादा की तरफ कर देते हैं तो इसकी स्पीड बढ़ जाती है। सेम ऐसे ही बैरो रिसेप्टर हमारे बॉडी के अंदर B.P को बढ़ाने और घटाने में मदद करते हैं, घटाने और बढ़ाने के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं। वो कैसे कि ये जब भी चेंज होता है B.P का हमारी बॉडी के अंदर, उस सेंसेशन को ये रिसीव करते हैं और हमारे ब्रेन के लिए दे देते हैं, हमारे मस्तिष्क के लिए, नर्वस सिस्टम के लिए दे देते हैं, जिससे वो उसे कंट्रोल कर सके। तो ये दो तरह के होते हैं बैरो रिसेप्टर। आप देख सकते हैं नीचे की तरफ आपको डायग्राम दिखाई दे रहा होगा, ये दो तरह से होते हैं। एक होता है कैरोटिड बैरो रिसेप्टर और एक होता है अयोटिक बैरो रिसेप्टर। ठीक है, तो कैरोटिड बैरो रिसेप्टर पाए जाते हैं कैरोटिड आर्टरी में और अयोटिक बैरो रिसेप्टर पाए जाते हैं आर्च ऑफ अयोटा में। इसको याद रखना आप। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, अब बात करते हैं हम कीमोरिसेप्टर्स की। कीमोरिसेप्टर्स क्या हैं? सेम बैरोरिसेप्टर्स की तरह ही कीमोरिसेप्टर्स भी जब हमारे शरीर में, भाई बैरोरिसेप्टर में क्या हो रहा था कि B.P जब बढ़ रहा था, घट रहा था, उसको पता करके, डायग्नोस करके, पहचान करके हमारी ब्रेन को सेंसेशन दे रहे थे। लेकिन कीमोरिसेप्टर क्या करते हैं कि ये ऐसे रिसेप्टर होते हैं जो कंसंट्रेशन ऑफ केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट, हमारे ब्लड के अंदर जो केमिकल हैं उनके बदलाव को महसूस करके, पता करके ये B.P को रेगुलेट करते हैं। तो वो केमिकल जैसे कि ऑक्सीजन हो सकती है, कार्बन डाइऑक्साइड, जैसे हाइड्रोजन आयन, तो इन सभी की कंसंट्रेशन में अगर बढ़त या घटत, बढ़ना या घटना इनमें अगर होता है तो उसको ये रेगुलेट करते हैं, डिटेक्ट करते हैं और ब्रेन तक ये सेंसेशंस पहुंचा देते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, अगला है आपके सामने C N S ischaemic response. ये क्या है? C N S ischaemic response बड़ा ही इजी है, इसको समझिए, थोड़ा सा सुनिए गौर से। In the conditions like haemorrhage, blood flow is decrease to brain that cause cerebral ischaemia.
जरा गौर दे के सुनिएगा, बहुत इजी है, सामने लिख रहा होगा तो लग रहा होगा कॉम्प्लिकेशन है इसमें या कितना बड़ा है ये, कोई टॉपिक ऐसा नहीं है, तो उसको जरा ध्यान से सुनिएगा। इस्चीमिक रेस्पॉन्स क्या है? इस्चीमिक रेस्पॉन्स का मतलब जब ब्रेन के अंदर ब्लड सप्लाई घटेगी, क्या हुआ, ब्रेन, ब्रेन के अंदर ब्लड सप्लाई घटी तो ब्रेन का सबसे बड़ा जो मुख्य हिस्सा है उसे हम सेरिब्रम कहते हैं। तो ब्रेन में जैसे ही ब्लड सप्लाई घटेगी, किस स्थिति में घट सकती है? या तो ब्लड हमारे शरीर से बहे, एक्सीडेंट हुआ अगर किसी मरीज का, या ब्लीडिंग होने लगी जिसे हम हेमरेज कहते हैं, तो उस स्थिति में अचानक से हमारे शरीर में क्या होगा, ब्लड बहने लगेगा और ब्रेन के लिए ब्लड सप्लाई रुक जाएगी। उस स्थिति को हम क्या कहते हैं? उस स्थिति को हम इस्चीमिया कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? इस्चीमिया, क्योंकि प्रॉपर ब्लड, ब्लड सप्लाई हमारे ब्रेन के टिश्यू को नहीं मिल पाई। ठीक है, सो उससे क्या होगा, ब्लड सप्लाई की कमी को इस सेंसेशन को रिसीव किया जाएगा और इस सेंसेशन को भेज दिया जाएगा वैसोमोटर सेंटर पर। कहां भेजा जाएगा? वैसोमोटर सेंटर पर। ये वैसोमोटर सेंटर क्या है? ये ब्रेन में स्पेशल एक हिस्सा है जो वेसल्स की टोन को, वेसल्स के फैलने और सिकुड़ने को कंट्रोल करता है। ठीक है, तो ये सीएनएस इस्चीमिक रेस्पॉन्स से भी हमारा B.P कंट्रोल होता है। चलिए नेक्स्ट, अब जो कि आज का मेन टॉपिक है जो हम समझने वाले हैं कि physiology of short term regulation of B.P, किस तरीके से हमारी बॉडी शॉर्ट टर्म के लिए कम समय में B.P को मेंटेन करती है। तो फर्स्ट पॉइंट आपको आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा कि व्हेन इंक्रीज इन B.P, जब B.P इंक्रीज होता है तो क्या होगा, जैसे ही B.P इंक्रीज होगा तो स्टिमुलेशन ऑफ कैरोटिड या बैरोरिसेप्टर्स होंगे। तो बैरोरिसेप्टर या एओर्टिक रिसेप्टर स्टिमुलेट हो जाते हैं, वो अपना एक्शन करना स्टार्ट कर देते हैं। नेक्स्ट, जिसकी वजह से स्टिमुलेशन ऑफ वैसोमोटर एरिया होने लगेगा। वैसोमोटर एरिया में स्टिमुलेशन आ जाएंगे। ये वैसोमोटर एरिया क्या है? ब्रेन का एक स्पेशल हिस्सा है। ठीक है, तो जैसे ही वैसोमोटर एरिया, जैसे ही वैसोमोटर एरिया स्टिमुलेट होगा, उसके स्टिमुलेशन की वजह से वेसल्स फैलने लगेंगी, वेसल्स डायलेट हो जाएंगी, और जैसे ही वेसल्स डायलेट होंगी उसकी वजह से पेरीफ्री पे लगने वाला जो रेजिस्टेंस है वो घट जाएगा। ये पेरिफेरल रेजिस्टेंस आपको इस, आ, सामने आपको दिखाई दे रहा होगा फ्लो चार्ट में। तो पेरिफेरल रेजिस्टेंस क्या है? ये पेरिफेरल रेजिस्टेंस का मतलब होता है कि ब्लड के ऊपर ब्लड वेसल्स के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से जो लगने वाला दाब है, लगने वाला जो प्रेशर है, जो रेजिस्टेंस है, उसे हम कहते हैं पेरिफेरल रेजिस्टेंस। तो जैसे ही ब्लड वेसल फैलेंगी, तो ये पेरिफेरल रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, लेस हो जाएगा, घट जाएगा। ऐसे समझिए जैसे किसी पाइप में पानी बह रहा है, आपने उसको आगे से दबा दिया तो दबाने से क्या होगा, उसमें प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा, उसका प्रेशर बढ़ जाएगा। वहीं आपने उसको छोड़ दिया तो क्या होगा, प्रेशर रिलीज हो जाएगा। तो यहाँ पर यही कॉन्सेप्ट काम करता है कि वेसल्स हमारी सुकड़ी हुई थी, वैसोमोटर एरिया ने उसको फैला दिया, जिसके कारण क्या होगा, रेजिस्टेंस घट जाएगा पेरीफ्री का और B.P हमारा रिड्यूस या नॉर्मल हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब हम नेक्स्ट बात करते हैं second, intermediate regulation of B.P। Intermediate term regulation हम हमारे शरीर में कैसे होता है, कैसे हमारा B.P इंटरमीडिएट टर्म रेगुलेट होता है। तो इसके भी तीन रास्ते हैं, जैसे बैरोरिसेप्टर, कीमोरिसेप्टर और C N S ischaemic response के द्वारा शॉर्ट टर्म के लिए B.P रेगुलेट हो रहा था। उसी तरीके से इसके भी तीन रास्ते हैं। पहला है रेनिन एंजियोटेंसिव मैकेनिज्म। पहली मैकेनिज्म कौन सी है? Renin angiotensive mechanism. दूसरी है stress, vascular stress relaxation mechanism. Stress यहां पर ब्रेन वाला स्ट्रेस नहीं, दिमाग वाला स्ट्रेस, चिंता फिक्र नहीं, यहां पर ब्लड वेसल्स के ऊपर लगने वाला दबाव या उसका कॉन्ट्रैक्शन, वो वाली स्ट्रेस है यहां पर। अगला है कैपिलरी फ्लूइड शिफ्ट मैकेनिज्म। तीसरा वे है, तीसरा रास्ता है कैपिलरी फ्लूइड शिफ्ट मैकेनिज्म। तो चलिए एक एक करके हम इनकी बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे नेक्स्ट, सबसे पहले हम बात करेंगे physiology of intermediate term regulation of B.P क्या है, कैसे हमारा शरीर इंटरमीडिएट टर्म के लिए B.P को मेंटेन रखता है। तो ध्यान दे करके सुनिएगा। सबसे पहले ये स्टेप याद रखिए, दो टर्म में, दो स्टेप में कंप्लीट होता है, जिसमें हम पहला स्टेप अभी डिस्कस करने वाले हैं। तो पहला स्टेप क्या है? रेनिन एंजियोटेंसिव सिस्टम के द्वारा पहला step, when decrease in B.P। हम मान लेते हैं कि शरीर का B.P डिक्रीज हुआ, तो जैसे ही B.P blood pressure डिक्रीज होता है तो तुरंत किडनी की सेल्स, किडनी की सेल्स के अंदर हाइपोक्सिया देखने को मिलता है। हाइपोक्सिया मीन्स होता है टिश्यू के अंदर ऑक्सीजन की कमी। तो किडनी के टिश्यू में प्रॉपर ब्लड सप्लाई न पहुंच पाने की वजह से क्या होगा, यहां पर हाइपोक्सिया देखने को मिलेगा किडनी की सेल्स में। मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, जब B.P घटता है तो किडनी की सेल्स में हाइपोक्सिया होता है। हाइपोक्सिया क्या है? एक ऐसी मैकेनिज्म, एक ऐसा, अ, सिस्टम जिसके दौरान हमारे टिश्यू में ब्लड सप्लाई की कमी की वजह से ऑक्सीजन की कमी आ जाती है, उसे हम कहते हैं हाइपोक्सिया। तो जिसके कारण क्या होगा, ये स्टिमुलेट कर देगा जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस को। किडनी के अंदर एक नेफ्रॉन पाए जाते हैं और नेफ्रॉन में ही जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस स्पेशलाइज जगह है, उसको वो स्टिमुलेट कर देगा और इसके स्टिमुलेट करने से एक स्पेशल हार्मोन सीक्रेट होगा जिसका नाम है रेनिन। क्या नाम है उसका? रेनिन। तो आपको अंडरलाइन करके ब्लू कलर से मैंने दिखाया है रेनिन, आर ई एन आई एन, इसको याद रखिएगा, एक रेनिन दूसरा भी होता है जो कि स्टमक के अंदर निकलता है, तो उसका डिस्कशन हम कभी फिर कभी बात करेंगे। तो यहाँ तक क्या हुआ कि जे जी ए ने यानी जस्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस ने रेनिन को सीक्रेट कर दिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब आपको आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, जैसे ही रेनिन सीक्रेट होगा तो रेनिन क्या करेगा, रेनिन कन्वर्ट कर देगा एंजियोटेंसिनोजिन को एंजियोटेंसिन फर्स्ट में। क्या करेगा, ध्यान से सुनिएगा, रेनिन कन्वर्ट कर देगा एंजियोटेंसिनोजिन को एंजियोटेंसिन फर्स्ट में, और एंजियोटेंसिन फर्स्ट फर्दर आगे ये एंजियोटेंसिन सेकंड में कन्वर्ट होता है। एंजियोटेंसिन फर्स्ट कन्वर्ट हुआ रेनिन के द्वारा, और रेनिन से एंजियोटेंसिन फर्स्ट बना, और एंजियोटेंसिन फर्स्ट से एंजियोटेंसिन सेकंड में ये कन्वर्ट होता है बाय द ACE enzyme. किसके द्वारा? एन-, एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम के द्वारा ये एंजियोटेंसिन फर्स्ट सेकंड में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। जैसे ही एंजियोटेंसिन सेकंड बन जाता है, कन्वर्ट हो जाता है, तो ये वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन करता है। वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन मीन्स क्या होता है, वेसल्स को कॉन्ट्रैक्ट कर देता है, वेसल्स को सुकोड़ देता है। तो जैसे ही वेसल सुकड़ेंगी, कॉन्ट्रैक्ट करेंगी, तो उससे क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा B.P. भाई हमने शुरुआत में क्या देखा था, B.P इस मरीज का घटा हुआ था तो उसको हमें बढ़ाना था, तो एंजियोटेंसिन सेकंड ने क्या किया, वेसल्स को कॉन्ट्रैक्ट किया और B.P बढ़ गया, या हम कह सकते हैं नॉर्मल हो गया। चलिए अब हम बात करेंगे स्टेप टू। भाई पहला स्टेप तो ये हो गया कि एंजियोटेंसिन फर्स्ट ने वेसल्स को कॉन्ट्रैक्ट कर दिया और B.P बढ़ गया, लेकिन दूसरा स्टेप क्या कहता है कि एंजियोटेंसिन सेकंड एड्रिनल कॉर्टेक्स को स्टिमुलेट भी करता है। क्या करता है? एड्रिनल कॉर्टेक्स को स्टिमुलेट। ये एड्रिनल कॉर्टेक्स क्या है? ये किडनी के ऊपर पाई जाने वाली एड्रिनल ग्लैंड का पार्ट है, ठीक है। तो एड्रिनल कॉर्टेक्स जैसे ही स्टिमुलेट होता है तो क्या होगा, रिलीज होगा एल्डोस्टेरोन। क्या रिलीज होगा? एल्डोस्टेरोन रिलीज होगा। और एल्डोस्टेरोन रिलीज होते ही ये किडनी पर वर्क करेगा। किस पर वर्क करेगा? किडनी पे वर्क करेगा और किडनी से कहेगा कि अब आप सोडियम और वाटर को रीएब्जॉर्ब करना शुरू कर दो, रीएब्जॉर्ब करना स्टार्ट कर दो, और किडनी इस काम को करने लग जाएगी। उससे इन हमारा B.P बढ़ जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। कैसे? वो ऐसे इंक्रीज होगा कि वाटर और सोडियम जैसे ही हमारी बॉडी के अंदर री एब्जॉर्ब किए जाएंगे किडनी के द्वारा, तो वॉल्यूम एकदम से ब्लड का बढ़ जाएगा, और जब जब ब्लड का वॉल्यूम बढ़ता है तब तब B.P नॉर्मल या इंक्रीज होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब हम बात करेंगे कि long term regulation of BP के बारे में कि किस तरीके से B.P को लंबे समय में और लंबे समय के लिए रेगुलेट हमारा शरीर करता है, हमारी बॉडी करती है। ठीक है, तो इसके दो रास्ते हैं, टू टाइप से ये B.P कंट्रोल होता है। एक तो किडनी के द्वारा किया जाता है कंट्रोल, एक हार्मोन्स के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? एक किडनी के द्वारा और एक हमारे बॉडी के हार्मोन्स के द्वारा। ठीक है, तो एक एक करके दोनों पर बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि किडनी के द्वारा किस तरीके से लॉन्ग टर्म के लिए B.P को मेंटेन किया जाता है। तो स्थिति ये है कि when the B.P is decrease, जब भी B.P हमारे शरीर में डिक्रीज होगा तो किडनी क्या करेगी, डिक्रीज कर देगी excretion of amount of sodium and water. इससे पहले इंटरमीडिएट टर्म में भी मैंने आपको बताया था कि एल्डोस्टेरोन की वजह से उसके प्रभाव में किडनी क्या करती है, एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ वाटर को या सोडियम को एक्सक्रीट करना बंद कर देती है। तो इसमें भी यही हो रहा है कि हमारी किडनी क्या करती है, extra amount of sodium and water को हमारी बॉडी में दोबारा से रीएब्जॉर्ब करने लग जाती है, उसके एक्सक्रीशन को घटा देती है। ठीक है, नेक्स्ट आता है कि जैसे ही ये काम होगा, जैसे ही वाटर और सोडियम एक्सक्रीट डिक्रीज हो जाएगा, तुरंत हमारी ब्लड का वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगा, ब्लड का वॉल्यूम बढ़ जाएगा। ठीक है, अच्छा मैं बार बार मैं एक टर्म यूज कर रहा हूं, ब्लड का वॉल्यूम। ये ब्लड का वॉल्यूम कितना होता है नॉर्मल? पाँच से छः लीटर। कितना होता है बॉडी में? पाँच से छः लीटर, याद रखना इसको, ये क्वेश्चन आता है। तो जैसे ही इंक्रीज होगा ब्लड का वॉल्यूम, तुरंत B.P इंक्रीज हो जाएगा, जो घटा हुआ B.P था वो बढ़ जाएगा या नॉर्मल हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट बात करेंगे हम किस तरीके से हॉर्मोन्स हमारे शरीर के अंदर B.P को मेंटेन रखते हैं। कहीं आप बोर तो नहीं हो रहे? चलो कोई नहीं, ये लास्ट टॉपिक है कि कैसे हार्मोन कंट्रोल करता है हमारे शरीर में B.P को। ठीक है, वो भी लॉन्ग टर्म के लिए, ध्यान रखना लॉन्ग टर्म के लिए। तो हार्मोन्स दो तरह के हार्मोन्स हैं जो कि रेगुलेट करते हैं B.P को। पहला हार्मोन जो आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, एंटी डायूरेटिक हार्मोन। पहला हार्मोन जिसका नाम है एंटी डायूरेटिक हार्मोन, याद रखिए। दूसरा हार्मोन है A N P, atrial natriuretic peptide hormone. ठीक है, तो सबसे पहले आता है एंटी डायूरेटिक के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो एंटी डायूरेटिक हार्मोन क्या करता है, ये इंक्रीज कर देता है reabsorption of water from kidney. तो वही घिसी पिटी बात है, मैंने आपको अभी अभी बताया था कि जब भी किडनी वाटर या सोडियम को रीएब्जॉर्ब कर लेगा तो ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज होगा, और जब जब ब्लड का वॉल्यूम घटे बढ़ेगा, घटेगा नहीं बढ़ेगा, तब तब B.P इंक्रीज होता है। यानी डायरेक्ट रिलेशन होता है ब्लड के वॉल्यूम का और B.P का। ठीक है, नेक्स्ट दूसरा है A N P. A N P क्या करेगा, ये इंक्रीज कर देता है excretion of sodium and water, so blood volume is decrease. भाई एक एंटी डायूरेटिक और ए एन पी दोनों अपोजिट में काम कर रहे हैं। जब B.P हमें बढ़ाना होता है तो उस समय एंटी डायूरेटिक वर्क करता है, और जब घटाना होता है तो उस समय एट्रियल नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड ये क्या करेगा, एक्सक्रीशन को बढ़ा देगा, ज़्यादा अमाउंट में वाटर या सोडियम को एक्सक्रीट करा देगा, जिससे ब्लड का वॉल्यूम घट जाएगा और हमारा B.P नॉर्मल या घटने की तरफ आ जाएगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much. अगर आपको हमारी क्लासेस इजीली समझ में आ रही हैं, अच्छा लग रहा है, तो आप अपने दोस्तों को इसे ज़रूर शेयर करिए। हमारे channel mini attempt e classes को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन, खासकर कि बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे हम इधर से जो रेगुलर वीडियोस अपलोड कर रहे हैं, लॉकडाउन में आपके लिए रेगुलर वीडियोस अपलोड कर रहे हैं, तो वो आपको तुरंत नोटिफिकेशन आपकी स्क्रीन पर मिले। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Thank you.
Medical से रिलेटेड अच्छे अच्छे लेक्चर्स पाने के लिए हमारे चैनल मिनी अटेम्प्ट्स को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।